नए साल में एक नई सोच की ओर अपने कदम बढ़ाएं, हौसलों से अपने सपनों की ऊंचाइयों को छू कर दिखाएं, जो आज तक सिमट कर रह गए थे अपने ख्यालों में। चलिए नए वर्ष में उन सपनों को सच कर दिखाएं। Hello friends, welcome to crazy Gktrick and happy new year to everyone. Daily current affair session में आज हम डिस्कस करेंगे 1 जनवरी 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के बारे में। देखिए फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर है सभी प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों, यदि आपको उसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारी टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन करके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया गया है। देखिए फ्रेंड्स, ये जो करंट अफेयर है ये भारत के सभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए ज़रूरी है, तो पूरे सेशन को बहुत ध्यान से सुनिए और एक संकल्प के साथ आज आप कहिए कि हमें इस साल सिलेक्शन तो लेना ही है। देखिए फ्रेंड्स, आज का सबसे पहला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, 2021 का हिंदी का साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो दया प्रकाश सिन्हा जी को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। देखिए, इनके नाटक सम्राट अशोक के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार दिया गया है। देखिए, पिछले साल ही इन्हें पद्मश्री पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था। दोस्तों, बात करें साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 पे 20 भारतीय भाषाओं में दिया गया है, लेकिन चार भाषाएं जिनका अभी घोषणा नहीं किया गया है, गुजराती, मैथिली, मणिपुरी और उर्दू भाषा, इन चार विजेताओं के नाम अभी घोषित नहीं किए गए हैं। दोस्तों, यहाँ पे बात आई है साहित्य अकादमी पुरस्कार की, तो सभी इंपॉर्टेंट जानकारी मैं आपको देने वाला हूँ, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। देखिए फ्रेंड्स, जो साहित्य अकादमी पुरस्कार होता है ये कितनी भाषाओं में दिया जाता है? तो ये 22 भारतीय भाषाओं में दिया जाता है, लेकिन इसके अलावा राजस्थानी और अंग्रेजी भाषा को मिलाकर 24 भाषा में यह पुरस्कार दिया जाता है। देखिए, भारतीय संविधान की 8वीं अनुसूची में 22 भाषाओं का उल्लेख है। दोस्तों, पहली बार ये पुरस्कार कब दिए गए थे? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। तो 1955 में पहली बार ये पुरस्कार दिए गए थे और इन पुरस्कारों की स्थापना यानी साहित्य अकादमी पुरस्कार की स्थापना 1954 को हुई थी, ये बात याद रखिएगा। चलिए, इस पुरस्कार के अंतर्गत 1 लाख रुपए की राशि प्रदान की जाती है। देखिए, साहित्य अकादमी का मुख्यालय कहाँ पे है? तो नई दिल्ली में इसका मुख्यालय है। और साहित्य अकादमी जो है ये तीन प्रकार के पुरस्कार दिए जाते हैं साहित्य अकादमी के द्वारा। देखिए, सबसे पहला है साहित्य अकादमी पुरस्कार, दूसरा है साहित्य अकादमी युवा पुरस्कार और तीसरा है बाल साहित्य पुरस्कार। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको साहित्य अकादमी पुरस्कार विजेता 2021 की एक लिस्ट देने वाला हूँ, तो बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। सबसे पहले बात करेंगे अनुराधा शर्मा पुजारी, तो इन्हें असमिया भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार मिला है। नमिता गोखले को अंग्रेजी भाषा के लिए मिला है। दया प्रकाश सिन्हा हिंदी भाषा के लिए।
संजीव वीरेंकर को कोंकणी भाषा के लिए। देखिए अन्य नाम भी हैं, इन्हें आप नोट कर लीजिएगा क्योंकि 20 लोगों के नाम यहाँ पे लेना एक बहुत ही डिफिकल्ट टास्क हो जाएगा। किरण गुरव मराठी भाषा के लिए इन्हें पुरस्कार मिला है, खालिद हुसैन पंजाबी भाषा के लिए और अंबाई तमिल भाषा के लिए। देखिए ये मैंने इंपॉर्टेंट को रेड मार्क किया है, बाकी भी अन्य इंपॉर्टेंट है, आप इन्हें नोट कर लीजिएगा। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, हाल ही में कौन सा देश डुअल मोड वाहन चलाने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? तो इस देश का नाम है जापान। अब आप सोच रहे होंगे कि डुअल मोड मतलब क्या है, तो आइए मैं आपको बताता हूँ। डुअल मोड का अर्थ है सड़कों के साथ साथ रेल पटरियों पे भी चलना। तो देखिए ये एक ऐसा वाहन है जो सड़कों पे भी चलेगा और रेल पटरियों पे भी चलेगा। ये मिनी बस की तरह दिखता है। सड़क पर समान रबर टायरों का प्रयोग होगा और वहीं पर रेल पटरियों पर स्टील के पहियों का उपयोग किया जाएगा। ये अपने साथ 21 पैसेंजर, 21 यात्रियों को लेके जा सकता है। दोस्तों और भी विशेषताओं के बारे में आइए बात कर लेते हैं। देखिए रेल की पटरियों पर इसकी स्पीड 60 किलोमीटर प्रति घंटा होगी। वहीं पे बात करें तो ये डीजल के द्वारा संचालित होगा। सार्वजनिक सड़कों पर इसकी रफ्तार 100 किलोमीटर प्रति घंटा की गति से ये यात्रा कर सकता है। देखिए फ्रेंड्स, मैं आपको पहला नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं और आज हम डिस्कस करने वाले हैं हाल ही में चर्चित योजनाएं और कार्यक्रम। तो देखिए सबसे पहले बात करेंगे she is a change maker कार्यक्रम। तो किसके द्वारा शुरू किया गया है? राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा इसे शुरू किया गया है। नेक्स्ट है तेजस्विनी और हौसला योजना। तो देखिए जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है भारत सरकार के द्वारा। अगली बात करेंगे Ayushman Bharat health infrastructure mission, very very important. तो ये यूपी में शुरू किया गया है भारत सरकार के द्वारा। नेक्स्ट है फ्रेंड्स स्टैंड अप इंडिया योजना, तो ये भी भारत सरकार के द्वारा शुरू किया गया है। राष्ट्रीय आयुष मिशन योजना, ये भारत सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया है। जहां वोट वहां टीकाकरण अभियान, तो ये अभियान दिल्ली के द्वारा शुरू किया गया है। यून टैब योजना, इसमें टैब का वितरण होगा, तो ये लद्दाख केंद्र शासित प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। लास्ट में बात करेंगे सुपर 75 छात्रवृत्ति योजना, स्कॉलरशिप स्कीम, तो ये जम्मू कश्मीर में शुरू किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, दक्षिण अफ्रीका के किस खिलाड़ी ने टेस्ट क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, इनका क्या नाम है? तो देखिए इनका नाम है क्विंटन डिकॉक। तो देखिए क्विंटन डिकॉक जो है दक्षिण अफ्रीका के लिए वनडे और टी ट्वेंटी मैच खेलते रहेंगे, लेकिन ये टेस्ट क्रिकेट से इन्होंने संन्यास ले लिया है।
देखिए, इन्होंने 2014 में ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ अपना डेब्यू किया था। देखिए फ्रेंड्स, डी कॉक ने साउथ अफ्रीका के लिए 54 टेस्ट मैच खेले हैं, जिसमें इन्होंने 38.82 की एवरेज औसत से 3300 रन बनाए हैं। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, अटल इनोवेशन रैंकिंग 2021 में किस आईआईटी संस्थान को लगातार तीसरी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो देखिए, हाल ही में किसको यह स्थान प्राप्त हुआ है? तो आईआईटी मद्रास को लगातार तीसरी बार पहला स्थान प्राप्त हुआ है। देखिए, रैंकिंग कौन जारी करता है? तो भारत के केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय और अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद के द्वारा इस रैंकिंग को जारी किया जाता है। देखिए, भारत के वर्तमान शिक्षा मंत्री कौन है? तो उनका क्या नाम है? धर्मेंद्र प्रधान, याद रखिएगा। देखिए फ्रेंड्स, दूसरे नंबर पे कौन सा है? तो आईआईटी बॉम्बे है और तीसरे नंबर पे है आईआईटी दिल्ली। दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे बताने वाला हूँ अटल इनोवेशन रैंकिंग 2021 में टॉप 10 टेक्निकल इंस्टीट्यूट्स। तो जैसा कि मैंने आपको बताया, पहले स्थान पे मद्रास है, दूसरे स्थान पे बॉम्बे और तीसरे स्थान पे दिल्ली है। देखिए, टेंथ प्लेस पे कौन है? Motilal Nehru national institute of technology. कहाँ पे ये? ये प्रयागराज में है। देखिए फ्रेंड्स, ये रैंकिंग क्यों जारी की जाती है? तो इनोवेशन को बढ़ावा देने के लिए ये रैंकिंग जारी की जाती है और छात्रों के बीच में एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट करने के लिए ये जारी की जाती है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको दूसरा नॉलेज बूस्टर देने वाला हूँ और मैं आपको बताने वाला हूँ 2021 के इंपॉर्टेंट मोबाइल एप्लीकेशन जो एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले बात करेंगे प्राण पोर्टल। तो ये पर्यावरण मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, भारत के वर्तमान पर्यावरण मंत्री का क्या नाम है? तो उनका नाम है भूपेंद्र यादव, याद रखिएगा। नेक्स्ट है वाई ब्रेक। तो ये योगा ब्रेक है, आयुष मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। भारत के वर्तमान आयुष मंत्री सर्बानंद सोनोवाल है। नेक्स्ट है युक्त धारा पोर्टल, ये इसरो और ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, उत्तराखंड भूकंप अलर्ट ऐप, तो ये उत्तराखंड सरकार के द्वारा प्रारंभ किया गया है। लास्ट में बात करेंगे सुगम्य भारत ऐप, तो सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। इस ऐप में जो बुजुर्ग लोग हैं और जो दिव्यांग लोग हैं उनकी प्रॉब्लम्स को सॉल्व किया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, हाल ही में साल 2021 में विश्व में सबसे अधिक बार डाउनलोड किए जाने वाला ऐप कौन बन गया है? तो देखिए, इस ऐप का नाम है टिकटॉक। देखिए दोस्तों, टिकटॉक ने दुनिया की दिग्गज टेक्नोलॉजी कंपनी गूगल को लोकप्रियता के मामले में भी पीछे छोड़ दिया है। देखिए, यह रिपोर्ट कौन जारी करता है या किसने जारी किया है? तो आईटी सिक्योरिटी कंपनी, इसका नाम है क्लाउडफ्लेयर, इन्होंने ये रिपोर्ट जारी की है। यह एक आईटी सिक्योरिटी कंपनी है। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको तीसरा नॉलेज बूस्टर देने वाला हूं, बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए। हाल ही में क्रिकेट के 2021 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं मैंने यहाँ पे कवर किया है।
सबसे पहले बात करेंगे महिला क्रिकेट चैलेंजर ट्रॉफी 2021-22 का खिताब किसने जीता है? तो इंडिया ए टीम ने जीता है। नेक्स्ट है, नवंबर महीने के लिए ICC men's player of the month किसे बनाया गया था? डेविड वार्नर को। नेक्स्ट है friends, Syed Mushtaq Ali T twenty trophy 2021-22 का खिताब किसने जीता है? तमिलनाडु ने। किसे हराकर? कर्नाटक की टीम को हराकर। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, आईसीसी अंडर 19 पुरुष क्रिकेट विश्व कप 2022 का आयोजन कहाँ पे होगा? तो इसका आयोजन वेस्ट इंडीज में किया जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप किसने जीता है? तो ये ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। किसको हराकर? न्यूजीलैंड को हराकर पहली बार टी ट्वेंटी विश्व कप का खिताब अपने नाम किया है। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, हाल ही में किस देश ने चीन में 25 J ten C fighter jet खरीदे हैं? तो देखिए किसने खरीदे हैं? पाकिस्तान ने खरीदे हैं। तो दोस्तों आपको पता है भारत ने कौन से विमान अभी हाल ही में खरीदे हैं? तो भारत ने राफेल विमान को खरीदा है और इसी के जवाब में पाकिस्तान ने अपने सहयोगी चीन से 25 मल्टी रोल जे टेन सी लड़ाकू विमान को खरीदा है। दोस्तों जे सी विमान 2020 में पाकिस्तान चीन के संयुक्त अभ्यास में भी इसने भाग लिया था। दोस्तों यहाँ पे पाकिस्तान की बात आई है तो आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। पाकिस्तान के वर्तमान पीएम कौन है? इमरान खान है, यानी प्रधानमंत्री कौन है? इमरान खान। वहीं पे बात करें प्रेसिडेंट कौन है तो इनका नाम है आरिफ अलवी। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, हाल ही में किस राज्य में आसपा को अगले छह महीने तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो देखिए आसपा को छह महीने तक नागालैंड में बढ़ा दिया गया है। दोस्तों आपको बता दूं, अभी हाल ही में विवाद भी चल रहा था जिसमें आम नागरिकों की जान चली गई थी, तो आसपा को हटाने के लिए इंक्वायरी कमेटी भी गठित की गई है। तो दोस्तों आसपा की समय सीमा को ऐसे समय पर बढ़ाया गया है जब 4 दिसंबर को उग्रवाद विरोध अभियान के दौरान 13 आम नागरिकों की मौत हो गई है। और दोस्तों इस मामले में आर्मी कोर्ट ऑफ इंक्वायरी कर रही है और इसके लिए कमेटी भी गठित की गई है, मैंने आपको बताया था। दोस्तों क्या होता है आसपा, आइए एक बार और भी जान लेते हैं। चलिए, इंपॉर्टेंट है, बहुत ध्यान से सुनिए। तो आसपा एक ऐसा अधिनियम है जो सशस्त्र बलों को बिना वारंट के गिरफ्तार करने की शक्ति प्रदान करता है। देखिए, जब कहीं पे वायलेंस हो जाता है या वो क्षेत्र अशांत घोषित हो जाता है तो अशांत क्षेत्र विशेष न्यायालय अधिनियम 1976 के अनुसार कम से कम छः महीने तक उस जगह पे शांति बनाए रखने के लिए इसे लागू किया जाता है। देखिए, भारतीय संसद के द्वारा 11 सितंबर उन्नीस को इसे पारित किया गया था। देखिए, वर्तमान में कहाँ कहाँ पे आसपा लगा हुआ है? नागालैंड, असम, मणिपुर, जम्मू कश्मीर और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में इसे लागू किया गया है। देखिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने रहा, भारत और किस देश की सरकार ने एक एयर बबल समझौते को अंतिम रूप दिया है? तो देखिए, भारत और सऊदी अरब ने इस समझौते को अंतिम रूप दिया है।
देखिए, एयर बबल समझौता होता क्या है, आइए समझते हैं। तो देखिए, यह एक ऐसा समझौता होता है जहां पर यात्री कुछ प्रतिबंधों के साथ एक दूसरे देश में यात्रा कर सकते हैं। एयर बबल समझौता दो कंट्रीज के बीच एक अस्थायी व्यवस्था होती है। दोस्तों, एयर बबल समझौता दोनों देश के बीच 1 जनवरी 2022 से उड़ानों की अनुमति देगा। दोस्तों, यहाँ पे बात आई है सऊदी अरब की। आइए इंपॉर्टेंट डिटेल्स को समझ लेते हैं। तो देखिए, यहाँ पे मैप में आप देख पा रहे हैं ये सऊदी अरब है, सऊदी अरब और ये भारत है। दोस्तों, कैपिटल क्या है सऊदी अरब की? रियाद कैपिटल है। किंग कौन है? Salman bin Abdul Aziz. Crown prince कौन है? मोहम्मद बिन सलमान। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपको चौथे नॉलेज बूस्टर की ओर ले चल रहा हूँ और आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन इकोनॉमी के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में। देखिए, पहला क्वेश्चन है, एशियाई विकास बैंक का मुख्यालय कहाँ पे स्थित है? तो देखिए, फिलीपींस की राजधानी मनीला में इसका मुख्यालय है। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1967 में। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, विश्व व्यापार संगठन की स्थापना कब हुई? तो 1995 में विश्व व्यापार संगठन डब्ल्यूटीओ की स्थापना हुई। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, आबिद हुसैन समिति का संबंध किससे है? तो लघु उद्योग क्षेत्र के डेवलपमेंट से आबिद हुसैन समिति का संबंध है। अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख प्रहरी माना जाता है किसे? तो इसे माना जाता है विश्व व्यापार संगठन को। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारत सरकार ने पहली बार बैंकों का 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब किया? तो देखिए, 19 जुलाई 1969 को पहली बार 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण किया गया था। चलिए फ्रेंड्स, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की ओर बढ़ते हैं। बहुत ध्यान से सुनिए और सभी पॉइंट को नोट कीजिए और आपको अच्छा लग रहा हो तो शेयर जरूर कीजिए। हाल ही में बॉलीवुड के किस प्रसिद्ध फिल्म प्रोड्यूसर का निधन हो गया है? इनका क्या नाम है? देखिए, इनका नाम है विजय गलानी। देखिए, ये 50 साल की उम्र में इनका डेथ हो गया है। इनका इलाज लंदन के एक हॉस्पिटल में चल रहा था। दोस्तों, ये कैंसर से पीड़ित थे और लंदन में अपना ये इलाज करा रहे थे। दोस्तों, ये जो प्रोड्यूसर हैं, इन्होंने अक्षय कुमार, सलमान खान सहित बॉलीवुड के कई टॉप कलाकारों के साथ, फिल्म सितारों के साथ काम किया है। चलिए फ्रेंड्स, आज का आखिरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखते हैं। Glimpse of a pioneer's life journey, इस पुस्तक के लेखक का क्या नाम है? देखिए, इनका नाम है डॉक्टर वी एल इंदिरा दत्त। दोस्तों, डॉक्टर वी एल इंदिरा दत्त कौन है? तो ये है केसीपी समूह के अध्यक्ष और एमडी। इस पुस्तक का विमोचन किसने किया है? तो उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने चेन्नई तमिलनाडु में इस पुस्तक का विमोचन किया है। दोस्तों, इस पुस्तक में किसके बारे में बताया गया है? तो केसीपी समूह के पूर्व अध्यक्ष स्वर्गीय वेलगापुडी लक्ष्मण दत्त के जीवन पर आधारित है ये पुस्तक।
वेलगापुडी लक्ष्मण दत्त कौन है? एक प्रसिद्ध उद्योगपति थे। देखिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स पे देना है। जो भी आपने 1 जनवरी 2022 से रिलेटेड इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स पढ़ा है उसी से रिलेटेड हम क्वेश्चन आपसे करेंगे। देखिए पहला क्वेश्चन है, साहित्य अकादमी पुरस्कार पहली बार किस वर्ष दिए गए थे? आपको ये बताना है। क्वेश्चन नंबर टू, साहित्य अकादमी पुरस्कार 2021 अंग्रेजी भाषा में किसे दिया गया है? Question number three, Quinton de Kock किस देश के क्रिकेट के खिलाड़ी हैं? क्वेश्चन नंबर फोर, प्राण पोर्टल किस मंत्रालय के द्वारा लॉन्च किया गया है? क्वेश्चन नंबर फाइव, सऊदी अरब की क्या कैपिटल है? देखिए फ्रेंड्स, इन पांचों क्वेश्चंस के आंसर आप कमेंट बॉक्स पर अवश्य दें ताकि आपका पूरे सेशन में कंसंट्रेशन डेली बढ़ता जाए। चलिए अब बात करेंगे हम 31 दिसंबर 2021 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स की रिवीजन की। तो देखिए पहला क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश सरकार ने झांसी रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या रखने की घोषणा की है? तो देखिए वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन इसका नाम बन गया है। नेक्स्ट है, हाल ही में न्यू डेवलपमेंट बैंक ने किस देश को नए सदस्य के रूप में स्वीकार किया है? तो मिस्र को इन्होंने शामिल किया है। भारतीय सेना ने किस राज्य के महू में क्वांटम प्रयोगशाला की स्थापना की है? तो एमपी में इसकी स्थापना की गई है। नेक्स्ट है, हाल ही में पीएम नरेंद्र मोदी ने किस राज्य में 17,547 करोड़ की योजनाओं का शिलान्यास और लोकार्पण किया है? तो देखिए उत्तराखंड राज्य ने लोकार्पण किया है। आईटीबीपी के महानिदेशक संजय अरोड़ा को किसका अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो देखिए इन्हें सीआरपीएफ का अतिरिक्त प्रभार दिया गया है। देखिए friends, next important revision question आपके सामने रहा। हाल ही में कौन सा भारतीय विकेट कीपर 26 मैच में 100 शिकार करने वाला भारत का पहला विकेट कीपर बन गया है? तो देखिए इनका नाम है ऋषभ पंत। नेक्स्ट है, ministry of environment forest and climate change में वन महानिदेशक और विशेष सचिव से किसे नियुक्त किया गया? तो कल ही मैंने आपको बताया था, इनका नाम है चंद्र प्रकाश गोयल। नेक्स्ट है, हाल ही में बॉलेट बरुआ किस राज्य की पहली महिला इंस्पेक्टर जनरल बनी है? तो ये असम राज्य की इंस्पेक्टर जनरल बनाई गई हैं। हाल ही में the Modi gambit decoding Modi 2.0 किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को संजू वर्मा जी ने लिखा है। आखिरी प्रश्न है, यूपी के नए मुख्य सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इनका नाम है दुर्गा शंकर मिश्रा जी। दोस्तों ये थे 31 दिसंबर के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स का रिवीजन। हमने डेली करंट अफेयर में 1 जनवरी 2022 के करंट अफेयर को भी पढ़ लिया है। आशा करता हूं कि आपको ये सेशन पसंद आया होगा, तो आप इसे सभी प्लेटफॉर्म पे जरूर शेयर कीजिए और फॉलो कीजिए crazygktrick को डिफरेंट सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म में। पहली बार अगर हमारे चैनल पर आ रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन बटन दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ताकि आपको हमारी नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।